नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। 30 जून को शुरू हुई अमरनाथ यात्रा पर मौसम बहुत बड़ी बाधा बनकर आया। पहले भारी बारिश की वजह से अमरनाथ यात्रा पर कुछ समय के लिए अस्थायी रोक लगाई गई और अब मौसम का कहर एक बार फिर श्रद्धालुओं पर बरपा है। शुक्रवार शाम साढ़े पाँच बजे अमरनाथ गुफा के पास बादल फट गया। इससे कैंप के बीच में अचानक सैलाब आ गया। आपदा के दौरान गुफा के पास 10 से पंद्रह हजार श्रद्धालु मौजूद थे। कई लोग टेंट के साथ बह गए। इनमें से अब तक 16 लोगों की मौत की पुष्टि हुई है। वहीं प्रभावित क्षेत्र में अभी भी 35 से 40 श्रद्धालुओं के फंसे होने की खबर है। आपको बता दें कि अमरनाथ की गुफा 3888 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जहां श्रद्धालु बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए हर साल पहुंचते हैं। पिछले दो साल से कोरोना की वजह से अमरनाथ यात्रा पर रोक लगी थी, लेकिन इस साल भी लाखों लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। बादल फटने की घटना अमरनाथ की पवित्र गुफा से एक से दो किलोमीटर के दायरे में हुई है। पहाड़ों से तेज बहाव के साथ आए पानी से श्रद्धालुओं के लिए लगाए गए करीब 25 टेंट और दो से तीन लंगर बह गए। आपदा के बाद राहत और बचाव का काम जारी है। सेना के जवान, जम्मू कश्मीर पुलिस, एनडीआरएफ, एडीआरएफ, आईटीबीपी के जवान प्रभावित क्षेत्रों में फंसे लोगों का रेस्क्यू करने में जुटे हैं। बादल फटने के बाद पहाड़ों के बीच से पानी बहने लगा। पानी का बहाव इतना तेज था कि अपने साथ करीब 25 टेंट और दो तीन लंगर बहा ले गया। अमरनाथ गुफा के पास बादल फटने के बाद रेस्क्यू में सेना के जवान तत्काल ही जुट गए। हादसे के बाद जगह-जगह मलबे का ढेर दिखाई दिया। मलबे में फंसी एक महिला श्रद्धालु के शव को निकालने में रेस्क्यू टीम को काफी मशक्कत करनी पड़ी। इसके लिए फावड़े की मदद से शव के आसपास मौजूद पत्थरों के टुकड़ों को हटाया गया। बादल फटने के बाद कई लोग सैलाब के साथ बह गए। उनके शव पत्थरों में दब गए। ऐसे में शवों तक पहुंचने के लिए बचाव कर्मियों ने रस्सी का सहारा लिया। घटना के बाद प्रभावित क्षेत्रों में फंसे लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने के लिए अभियान जारी है। रेस्क्यू के लिए कुल छह टीमों की तैनाती की गई है। दमकल की टीम को रेस्क्यू ऑपरेशन में काफी परेशानी हो रही है। पत्थर के नीचे दबे शवों को बाहर निकालने के लिए फावड़े और रस्सी का सहारा लिया जा रहा है। बादल फटने के बाद सकरे रास्तों में फंसे लोगों को भी सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। आपदा में घायल हुए लोगों को हेलीकॉप्टर की मदद से अस्पताल पहुंचाया जा रहा है। हादसे के बाद लोगों की सहायता के लिए एनडीआरएफ और अमरनाथ श्राइन बोर्ड ने इमरजेंसी हेल्पलाइन भी जारी की है। आपको बता दें कि ऐसा ही हादसा 16 जून 2013 को केदारनाथ धाम में हुआ था, जिसमें हजारों मौतें हुई थी। देश दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website W W W dot the J B T dot com को लॉग इन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।